प्यारे विद्यार्थियों, आज हम लोग सातवीं कक्षा की गणित के अभ्यास तीन दशमलव एक के प्रश्नों को हल करना सीखेंगे। तो पिछले वीडियो में हम लोग इस अभ्यास के छः प्रश्न तक हल कर चुके हैं। आज सातवें प्रश्न से हम हल करना प्रारंभ करेंगे। तो देखिए, सातवां प्रश्न आपके सामने है, कह रहा ज्ञात कीजिए फर्स्ट पार्ट में एक बटे आठ का घन, सेकंड पार्ट में ग्यारह बटे दो की पाँचवीं घात, थर्ड पार्ट में माइनस तीन बटे पंद्रह का घन और फोर्थ पार्ट में पाँच बटे सात की चौथी घात। तो देखिए, यह प्रश्न बेहद ही आसान है और बड़े ही सहजता से आप कर लेंगे। तो ध्यान से आप देखिए, सातवें प्रश्न का फर्स्ट पार्ट में हल करने चल रहा हूँ। तो देखिए, कह रहा है एक बटे आठ का घन, एक बटे आठ का घन। तो एक बटे आठ का घन का मतलब यह होता है कि एक बटे आठ की घात तीन। देखिए, घात अगर दो है तो उसे हम वर्ग पढ़ते हैं, अगर घात तीन है तो उसे हम घन पढ़ते हैं। तो एक बटे आठ का घन का मतलब क्या हुआ, एक बटे आठ की घात तीन हो गई। अब देखिए, अब इसका आप मतलब समझ रहे हैं कि एक गुणे एक गुणे एक तीन बार और आठ गुणे आठ गुणे आठ तीन बार। तो मैंने घात तीन है, घात किसकी, एक की भी तीन है और आठ की भी तीन है, आठ की घात भी तीन है। मैंने देखिए बड़ा कोष्टक एक बना है, पावर पूरे पे लगी है, खाली एक पर यह पावर नहीं है, आठ पर भी है और एक पर भी है। तो इसलिए एक का गुणा भी तीन बार होगा और आठ का गुणा भी तीन बार होगा। अब देखिए, एक का गुणा जब तीन बार करेंगे तो एक ही आएगा, लेकिन आठ का गुणा जब आप तीन बार करेंगे तो आठ का घन पाँच सौ बारह होता है, तो पाँच सौ बारह हो जाएगा। तो बस आपका यही उत्तर है कि एक बटे आठ का घन क्या होगा, एक बटा पाँच सौ बारह होगा, क्योंकि आठ अठाई चौंसठ और चौंसठ अट्ठे पाँच सौ बारह ही होता है। तो एक बटे आठ का घन का मतलब एक बटा पाँच सौ बारह हो गया। चलिए अब इसके सेकंड पार्ट को देख लेते हैं। कह रहा ग्यारह बटे दो की पांचवी घात, ग्यारह बटे दो की पांचवी घात, इसका मतलब हो गया कि ग्यारह बटे दो की पावर कितनी है, पाँच है। पांचवी घात का मतलब घात पाँच, तो ग्यारह बटे दो की घात पाँच हो गई। अब इसका मतलब यह हुआ कि ग्यारह गुणते ग्यारह गुणते ग्यारह गुणते ग्यारह गुणे ग्यारह पाँच बार, और दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो पाँच बार। तो पाँच बार ग्यारह का गुणा और पाँच ही बार दो का गुणा, तो बस आप गुणा कर लीजिए। तो ग्यारह गुणे ग्यारह गुणे ग्यारह माने तीन बार करेंगे तो तेरह सौ इकतीस हो जाएगा।
और फिर ग्यारह गुणते ग्यारह एक सौ इक्कीस हो जाएगा, यही गुणा कर लीजिए तो यह गुणनफल पाँच बार ग्यारह गुणे ग्यारह का गुणनफल होगा। मानी ग्यारह ग्यारह में एक सौ इक्कीस और एक सौ इक्कीस ग्यारह में तेरह सौ इकतीस। अब तेरह सौ इकतीस में और ग्यारह ग्यारह में एक सौ इक्कीस से आप गुणा कर दीजिए तो देखिए एक से करेंगे तो तेरह सौ इकतीस ही होगा और दुई एक अन्य दुई, दुई तिहाई छः, दुई तिहाई छः, दुई कन्ने दुई, फिर तेरह सौ इकतीस ही होगा। तो बस ये आ गया तीन, मैंने एक, तीन दो पाँच, छः तीन नौ दस की जीरो, हासिल एक, और छः तीन नौ एक दस ग्यारह की एक, और हासिल एक, तीन दो पाँच एक छः एक, तो यही होगा। मैंने एक तीन दो पाँच और छः तीन नौ एक दस की जीरो और हासिल एक दो छः दो आठ तीन ग्यारह की एक, हासिल एक तीन दो पाँच एक छः। हाँ तो बिल्कुल क्या हो गया कि एक लाख इकसठ हज़ार इक्यावन, तो एक लाख इकसठ हज़ार इक्यावन बटे, अब ऐसे ही दो का गुणा पाँच बार करेंगे तो दो दूना चार दूना आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस, तो बस यही उत्तर है ग्यारह बटे दो की पाँचवीं घात। अब इसकी वैल्यू क्या होगी कि एक लाख इकसठ हज़ार इक्यावन बटे बत्तीस। तो सेकंड पार्ट भी आपका ऐसे ही हल हो गया। थर्ड पार्ट भी आप देख लीजिए, वह भी बेहद ही आसान है। तो यहाँ पर है प्रश्न माइनस तीन बटे पंद्रह का घन, तो इसका घन कह रहा है, तो इसका मतलब हमने बताया घन अगर कह रहा है घात पर तो फिर घात तीन है। तो यहाँ पर आप करें माइनस तीन बटे पाँच की पावर तीन कर दें। अब इसका मतलब कि माइनस तीन गुणा माइनस तीन और गुणा माइनस तीन और बटे पाँच गुणा पाँच गुणा पाँच, माने पावर जितनी है उतनी बार संख्या का गुणा करना है। तो देखिए साइन तो माइनस का ही आएगा क्योंकि माइनस पूर्णांक जो है तीन बार है, विषम संख्या है, तो तीन तिया नौ तिया सत्ताईस और बटे पचम पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस, तो बस माइनस सत्ताईस बटे एक सौ पच्चीस यही इसका उत्तर होगा। देखिए एक पार्ट और बता है, बचा है पाँच बटे सात की चौथी घात, तो बस घात चार लगा के इसी प्रकार से हल कर लें, मैंने चार बार पाँच का गुणा तो चार बार सात का गुणा, आपका यह सातवां प्रश्न पूरा हल हो जाएगा। तो देखिए अब हम आठवें प्रश्न को देख लेते हैं कि आठवें प्रश्न में हमसे क्या पूछ रहा है। तो प्रश्न देखिए बोर्ड पर लिखा हुआ है, आठवां प्रश्न कह रहा है यदि सात बटे पाँच की पावर माइनस पाँच अगुड़े सात बटे पाँच की पावर माइनस ग्यारह, तो सात बटे पाँच की पावर ए है बराबर सात बटे पाँच की पावर ए है, तो ए का मान क्या होगा। तो देखिए आठवें प्रश्न को हम हल करते हैं।
तो प्रश्न में दिया है सात बटे पाँच की पावर माइनस पाँच और गुणा सात बटे पाँच की पावर माइनस ग्यारह बराबर सात बटे पाँच की पावर ए। तो ए का मान ज्ञात करना है। इस प्रश्न में ए का मान आपसे पूछा गया है। तो आप यहाँ पर जानिए, देखिए प्रश्न बेहद ही आसान है। देखिए और दोनों पदों में आधार बराबर है, सात बटे पाँच यहाँ भी है, सात बटे पाँच यहाँ भी है, पावर अलग अलग है। तो आधार बराबर है, घात अलग अलग है, तो गुणा में बहुपद का ऐसा नियम है, नियम है कि गुणा में पावर जुड़ती है और भाग में पावर घटती है। तो गुणा में पावर जुड़ जाती है, तो आप देखिए क्या करेंगे, सात बटे पाँच की पावर माइनस पाँच और प्लस माइनस ग्यारह बराबर सात बटे पाँच की पावर ए। यहाँ आप चाहें तो कारण लिख सकते हैं, क्योंकि यह नियम है कि जैसे ए की पावर एन इंटू ए की पावर यम, यम इस प्रकार से आपका प्रश्न है, चूंकि ए की पावर एन इंटू ए की पावर यम है, तो यहाँ पर बराबर क्या हो जाएगा, ए की पावर एन प्लस यम। इस प्रकार से नियम है। तो बस यही इसी सूत्र का यहाँ पर प्रयोग हो गया कि आधार बराबर है, सात बटे पाँच यहाँ भी है, सात बटे पाँच यहाँ भी है, तो जो अलग-अलग पावर हैं उनको जोड़ दिया जाएगा, पावर जुड़ जाएगी। तो यहाँ पर क्या प्राप्त हो जाएगा, सात बटे पाँच की पावर मिल जाएगी। अब देखिए प्लस है, ये कोष्टक हम तोड़ देंगे, माइनस हो जाएगा, माइनस सोलह बराबर सात बटे पाँच की पावर ए। अब देखिए सात बटे पाँच से सात बटे पाँच कैंसिल कर दीजिए, कैंसिल हो गया और बराबर हमारे पास आया माइनस सोलह बराबर ए, या फिर ए बराबर माइनस सोलह। तो देखिए ए का मान बड़ी सहजता से ज्ञात हो गया, माने यह प्रश्न बेहद ही आसान है। देखिए क्या आधार बराबर हो, जब माने गुणा किया जा रहा और आधार बराबर हो तो पावर जुड़ जाती है। तो माइनस पाँच और माइनस ग्यारह जोड़ दिया हमने, सात बट्टे पाँच की पावर माइनस सोलह हो गई, क्योंकि माइनस पाँच में माइनस ग्यारह जोड़ेंगे तो माइनस सोलह ही प्राप्त होगा। तो सात बटे पाँच की पावर माइनस सोलह हो गई, अब बराबर सात बटे पाँच ए दिया है, तो बस सात बटे पाँच से सात बटे पाँच कैंसिल हो गया, ए बराबर माइनस सोलह प्राप्त हो गया। तो बस यही आपका उत्तर है। तो इस प्रकार से आठवां प्रश्न भी आपका हल हो गया। तो नौवें प्रश्न को भी हम लोग देख लेते हैं। ऐसा ही प्रश्न यह भी है, जिस प्रकार से आठवें को हल किया, नौवां प्रश्न भी ऐसे ही है।
देखिए कह रहा है P अपान क्यू बराबर एक बटे पाँच, एक बटे पाँच की पावर कितनी है? माइनस दो भागे आठ बटे नौ, आठ बटे नौ। तो देखिए P अपान क्यू की वैल्यू आपको बतानी है कि P अपान क्यू का मान क्या होगा। तो बस देखिए अब बिल्कुल सरल है यह प्रश्न भी। अब देखिए एक बटे पाँच की पावर जब माइनस में है तो अगर हम इस पावर को पॉजिटिव करना चाहते हैं तो संख्या को हम पलट देंगे। माने एक बटे पाँच आप ऐसे समझिए कि जैसे पाँच लिखा है, अब इसकी पावर माइनस एक है तो इसका मतलब होता है एक बटे पाँच, इसका मतलब एक बटे पाँच होता है। पाँच की पावर माइनस एक तो इसका मतलब एक बटे पाँच। अगर यह पावर पॉजिटिव करनी है तो बस क्या करना है कि एक बटे पाँच लिखिए, देखिए पावर इसकी पॉजिटिव हो गई। तो बस क्या करना है यहाँ पर कि संख्या को आप पलट दीजिए, यह पावर पॉजिटिव हो जाएगी। तो यहाँ हम लिख देते हैं पाँच की पावर दो, पाँच की पावर दो और भागे आठ बटे नौ। तो देखिए एक बटे पाँच था तो पावर इसकी माइनस दो थी, और जब हम पाँच लिख दिए तो पावर इसकी धनात्मक हो गई। तो अब देखिए P अपान क्यू बराबर अब हो जाएगा पच्चीस गुणते नौ बटे आठ, पच्चीस गुणते नौ बटे आठ, माने भाग का चिन्ह जब गुणा में बदला तो संख्या पलट गई। तो इसमें दो चीज़ें आप जानिए, अगर पावर कभी भी ऋणात्मक है, जैसे लिखा है दो बटे तीन की पावर माइनस दो, तब आप पावर को एक धनात्मक करना चाहते हैं तो ऐसे करें तीन बटे दो की पावर दो, अब देखिए धनात्मक हो गई पावर। तो कभी भी ऋणात्मक हो पावर तो आप संख्या को पलट कर उसी पावर को धनात्मक कर दें। तो पहला काम हमने यह किया। अब फिर तो भाग आप जानते हैं कि भाग का चिन्ह था, जब गुणा में बदलेगा तो संख्या पलट जाएगी, तो 25 गुणे आठ बटे नौ हो गया। तो अब देखिए P अपान क्यू बराबर क्या हो जाएगा कि 25 का 9 से गुणा के लिए तो 25 नवैया और दो सौ पच्चीस और बटे आठ। तो बस उत्तर आपका आ गया P अपान क्यू बराबर दो सौ पच्चीस बटे आठ, यही आपका उत्तर है। और यदि आप चाहें तो सही बटा में उत्तर आएगा, मिश्र भिन्न में आप 8 से 225 में भाग दे लें तो मैंने 28 से ही ऐसा कुछ, 28 से एक बटे आठ तो ऐसा कुछ उत्तर आने आने वाला है। बहरहाल पी अपान क्यू का मान पूछा है तो आपका सही उत्तर यही है दो सौ पच्चीस बटे आठ। तो इस प्रकार से आपका यह नौवां प्रश्न भी हल हो गया, जो बेहद ही आसान था। तो शेष प्रश्नों को हम लोग कल के वीडियो में हल करेंगे। तब तक आप लोग अभ्यास करिए और प्रश्नों को आप लोग ज़रूर नोट करके एक बार स्वयं से हल करने का प्रयास किया करें। तो बस आज इतना ही, धन्यवाद।